राधे राधे बंधुओं, बहुत स्वागत है आपका न्यूज़ नेशन के digital platform News Nation Stuti पर। बंधुओं, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कार्तिक पूर्णिमा के पावन अवसर पर हमें किन स्थानों पर अवश्य दीपदान करना चाहिए, जिससे कि हमारे जीवन की समस्याओं का निराकरण हो, हमारे जीवन में सुख शांति समृद्धि आए, हमारे जीवन में पितरों की कृपा प्राप्त हो, हमारे जीवन में ग्रहों की बाधा दूर हो। तो वो कौन से स्थान हैं जिन पर हमें अवश्य दीपदान कार्तिक पूर्णिमा की संध्या काल में, प्रदोष काल में अवश्य करना है, क्योंकि ये देव दीपावली का पर्व भी है, तो इस दिन हमको दीपावली की तरह दीपदान करना चाहिए, ये शास्त्रों में बताया गया। तो इन सभी बातों पर चर्चा करेंगे। बंधुओं, मैं हूं हरि गोपाल शर्मा। शास्त्रों में कार्तिक मास की विशेष महिमा बताई गई। कार्तिक मास में स्नान, दान, पूजा पाठ और उसके साथ दीपदान, इसका विशेष महत्व है। कार्तिक मास में प्रतिदिन दीपदान का महत्व बताया गया। कार्तिक मास में हमें पवित्र स्थानों पर, मंदिरों में, अपने घर के मुख्य द्वार पर, ये सब जगह दीपदान करने का विधान बताया गया। बंधुओं, कार्तिक मास में कार्तिक पूर्णिमा ये परम कल्याणकारी है। साल की बारह पूर्णिमा में से बड़ी पूर्णिमा मानी जाती है। इस दिन किए गए पूजा पाठ, दान और दीपदान का हमें विशेष फल प्राप्त होता है, अक्षय पुण्य प्राप्त होता है, भगवान लक्ष्मी नारायण की कृपा प्राप्त होती है, जिससे कि जीवन में सुख शांति समृद्धि आती है। बंधुओं, हमें किन स्थानों पर कार्तिक पूर्णिमा के दिन दीपदान करना है, क्योंकि ये दीप कार्तिक पूर्णिमा के ही दिन देव दीपावली का पर्व मनाया जाता है। देवताओं ने भी इस रात्रि में स्वर्गलोक में दीपदान किया था, क्योंकि भगवान शिव ने त्रिपुरासुर राक्षस का वध किया, जिसके बहुत देवतागण बहुत परेशान थे, उसने आतंक मचा रखा था, तो उसकी मृत्यु का उत्सव मनाया देवताओं ने और दीपदान किया। इसलिए काशी में विशेष रूप से देव दीपावली का पर्व मनाया जाता है। तो हमें भी अपने घर के चारों ओर और विशेष स्थानों पर दीपदान कार्तिक पूर्णिमा को अवश्य करना चाहिए। आइए जानते हैं वो कौन से स्थान हैं जिन पर दीपदान अवश्य करना है। शाम को प्रदोष काल कार्तिक पूर्णिमा के दिन पाँच बजकर दस मिनट से शुरू होगा और सात बजकर सैंतालीस मिनट तक रहेगा। प्रदोष काल में कार्तिक मास में पूजा करने का विशेष फल है, तो आप इस प्रदोष काल में इन स्थानों पर दीपदान अवश्य करिए। आप अपनी सामर्थ्य के अनुसार करिए। आप एक दीपक जलाइए, आप पांच दीपक जलाइए, आप सात दीपक जलाइए, आप ग्यारह दीपक जलाइए। तो अपनी सामर्थ्य के अनुसार इन स्थानों पर कम से कम एक दीपक अवश्य जलाइए। शाम के समय तुलसी जी के पास दीपदान अवश्य करिए। तुलसी जी के पास घी का दीपक जलाएं। तुलसी जी की कृपा से आपकी हर मनोकामना पूरी होगी। उनके श्री चरणों में अपनी मनोकामना को लेकर के प्रार्थना करें। कार्तिक मास में पवित्र कुंड, सरोवर और जितने भी जल स्थान हैं वहां पर हमें दीपदान अवश्य करना चाहिए, क्योंकि भगवान विष्णु कहते हैं कि कार्तिक मास में मैं सभी जलों में निवास करता हूं। तो कार्तिक पूर्णिमा के दिन हमें पवित्र जल स्थानों पर दीपदान अवश्य करना चाहिए, जिससे जीवन के सभी संकट समाप्त होते हैं। कार्तिक पूर्णिमा के दिन घर के मुख्य द्वार पर आप अवश्य दीपदान करें। घर के मुख्य द्वार पर दीपावली की तरह रंगोली बनाएं। एक दीपक घी का जरूर जलाएं और एक दीपक घर के मुख्य द्वार के दक्षिण दिशा में तेल का अवश्य जलाएं। इस तरह से आप घर की दक्षिण दिशा में तेल का दीपक जलाते हैं तो आपको नरक के द्वार से मुक्ति मिलती है, अकाल मृत्यु का भय दूर होता है, आपको पितरों की कृपा प्राप्त होती है। तो घर के मुख्य द्वार पर आप एक दीपक घी का जलाएं और एक दीपक दक्षिण दिशा में तेल का जलाएं। कार्तिक मास में पवित्र वृक्षों पर भी आप दीपक जलाएं। आंवला वृक्ष पर जलाएं, बरगद के वृक्ष पर जलाएं, समी वृक्ष पर जलाएं, जितने भी हमारे पवित्र वृक्ष हैं उन पर जलाएं। पीपल के वृक्ष पर दीपदान अवश्य करिए। पीपल के पास आप तेल का दीपक जलाएं, जिससे ग्रहों की बाधा से मुक्ति मिलती है। और वहीं पीपल के वृक्ष के पास बैठ करके आप शनिदेव के मंत्र का जप करिए और ओम नमो भगवते वासुदेवाय इस मंत्र का जप करिए तो आपकी ग्रहों की बाधा दूर होगी, आपकी सभी समस्याओं का निराकरण होगा। कार्तिक मास में मंदिर में दीपदान करें, मंदिर में घी का दीपक जलाएं, इससे घर में सुख शांति समृद्धि आती है। कार्तिक मास में पवित्र वृक्षों पर दीपदान करने से धन धान्य की कमी नहीं रहती। इसके साथ ही कार्तिक मास में भगवान लक्ष्मी नारायण के सामने हमें दीपदान अवश्य करना चाहिए। ऐसा करने से सभी तीर्थों की यात्रा का फल मिलता है, सभी तरह के यज्ञों का फल प्राप्त होता है, भगवान के वैकुंठ लोक में स्थान प्राप्त होता है। तो बंधुओं, कार्तिक पूर्णिमा के दिन हम इन सभी स्थानों पर अवश्य दीपदान करें, क्योंकि पूरे महीने दीपदान का महत्व शास्त्रों में बताया गया। यदि आप पूरे महीने दीपदान नहीं कर पाए हैं तो कार्तिक पूर्णिमा इस कार्तिक मास की पूर्ण पूर्णता है, तो इस दिन आप अवश्य दीपदान करिए। दीपदान करने से आपके घर में सुख शांति समृद्धि आएगी, जीवन में सफलताएं प्राप्त होंगी, धन से जुड़ी समस्याओं का निराकरण होगा, भगवत कृपा से नौकरी और व्यापार में लाभ प्राप्त होगा, घर में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे, आपका दाम्पत्य जीवन आनंद में होगा। तो आप कार्तिक पूर्णिमा के दिन देव दीपावली का पावन पर्व है, इन स्थानों पर विशेष रूप से आप कार्तिक पूर्णिमा पर अवश्य दीपदान करिए। अपनी सामर्थ्य के अनुसार करिए, एक दीपक तो कम से कम जलाइए और आपकी सामर्थ्य है तो एक से ज़्यादा भी दीपक आप जला सकते हैं। बंधुओं, आप न्यूज़ नेशन के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर जुड़े, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। या ज्योतिष और धर्म से संबंधित कोई भी सवाल है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में लिखें, हम उसका जवाब अवश्य देंगे। आप सभी को कार्तिक पूर्णिमा पर्व और देव दीपावली की मंगलमय शुभकामनाएं। राधे राधे।
News Nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।